दोस्तों, आज हमारे पास ये 1 KVA का High Frequency online UPS आया है। एवीओ करके ये कंपनी है। ये जो High Frequency के ऑनलाइन यूपीएस आते हैं वो सारे लगभग उनकी पीसीबी वगैरह लगभग की सेम होती है, सिर्फ उसका जो है डिस्प्ले वगैरह का जो सॉफ्टवेयर होता है उसमें ही कुछ चेंजेस होते हैं, बाकी हार्डवेयर वगैरह उसका सेम ही होता है। 1 KVA का है, ये 36 वोल्ट पे ऑपरेटेड है, यानी कि तीन बैटरियां इस पे कनेक्टेड होती हैं। मैं ओवरव्यू कर देता हूं। ये इसका पावर कार्ड है, यहाँ पे इसका ये कंट्रोल कार्ड है। पावर कार्ड तो मोस्टली का ही सेम होता है, कंट्रोल कार्ड के अंदर कुछ चेंजेस होते हैं या फिर डिस्प्ले के उसके जो welcome करके जो कंपनी का नाम आता है उसमें फर्क होता है। इससे पहले जो ये ऑनलाइन यूपीएस था जिस भी कस्टमर का था वहां पे उसने 100 एच की तीन बैटरियां यूज की थी, यानी कि 100 एम्पियर की तीन बैटरियां। यहाँ पे दो चार्जर कार्ड आपको दिखाई दे रहे हैं, ये दोनों चार्जर कार्ड बिल्कुल सेम है। यहाँ पे एक दूसरे से उल्टे करके घुमाए हुए हैं, यानी कि इसका जो ऊपर का हिस्सा है इधर इसका नीचे का हिस्सा है, यानी कि दोनों ये जो चार्जर कार्ड हैं ये बिल्कुल सेम है। एक चार्जर कार्ड यहाँ पे 5 एम्पेयर जो है 5 एम्पेयर का है, ये भी 5 एम्पेयर का है। दोनों चार्जर कार्ड को यहाँ पे पैरेलल कर दिया तो टोटल जो Charging एम्पेयर है वो 10 एम्पेयर यहाँ पे इस यूपीएस का हो जाता है। 100 एच की बैटरी के लिए 10 एम्पेयर की जरूरत होती है, इसलिए यहाँ पे दोनों चार्जर कार्ड यहाँ पे माउंट किए हुए हैं और दोनों का एम्पेयर ऐड कर दिया तो यहाँ पे 10 एम्पेयर हो गया। दोनों को पैरेलल में यहाँ पे कनेक्ट किया है। अब वहां पे कस्टमर ने क्या किया है कि वो कहता है कि हमारे यहाँ पे लाइट आती है लगभग 23-24 घंटे हमारा कहता है लाइट रहती है, मुझे बैकअप बिल्कुल नहीं चाहिए, बिल्कुल बैकअप कम चाहिए। तो उसने क्या किया कि 100 एच की जगह पे 45 एच की बैटरी 3 लगा ली है। लेकिन 45 एच की बैटरी लगा ली तो लेकिन इसका एम्पेयर 10 है अभी भी, तो बैटरी को डैमेज ये कर सकता है, इसलिए कस्टमर हमारे पास लेके आया है कि इसका एम्पेयर आप सेट कर दें, इसका जो Charging एम्पेयर है वो 45 एच की बैटरी के हिसाब से कर दें। तो यहाँ पे तो हमारे पास बिल्कुल सिंपल तरीका है कि हम इसमें से एक जो चार्जर कार्ड है उसकी इनपुट सप्लाई को भी डिस्कनेक्ट कर देंगे तो बाकी 5 एम्पेयर ये देता रहेगा। अगर आपके पास अपना पर्सनल है तो ये जो चार्जर कार्ड है इसको निकाल के आप कहीं और भी यूज कर सकते हैं। इस चार्जर कार्ड की मदद से आप 1 KVA के ऑनलाइन यूपीएस को चेक करने के लिए एज ए सोर्स आप यूज कर सकते हैं। इन दोनों में से एक की मैं इनपुट सप्लाई को भी डिस्कनेक्ट कर दूंगा तो ये आपका एक यहाँ पे चार्जर कार्ड चलता रहेगा, 5 एम्पेयर ये सप्लाई करेगा। 45 एच की बैटरी के लिए 5 एम्पेयर सफिशियंट है, मोर देन सफिशियंट है, तो वो ठीक रहेगा। लेकिन दोस्तों अगर यही कस्टमर कहता कि मैंने 45 एच की बजाय 26 यानी कि 26 एच की बैटरियां लगा दी हैं, तब हम इनसे कैसे Charging करंट इसका सेट करते। तो उसके लिए क्या है कि एक को तो हम निकाल लेते हैं या इसको कनेक्शन हम यहाँ पे हटा देंगे या इसको निकाल देंगे तो 5 एम्पेयर का एक रह जाएगा। उसके बाद क्या होता है, मैं आपको थोड़ा नजदीक से दिखाने की कोशिश करता हूं।
यहाँ पे ये दो रेजिस्टेंस लगी हुई हैं। कंपनी टू कंपनी इनकी लोकेशन चेंज हो सकती है, लेकिन यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये बहुत कम वैल्यू की रेजिस्टेंस होती है। यहाँ पे ये पॉइंट तैतीस ओम की रेजिस्टेंस है, यानी कि 330 मिली ओम की ये दो रेजिस्टेंस है। इनसे हम इसका Charging करंट यहाँ पे सेट कर सकते हैं। जो बड़ा अगर आपका 10 एम्पेयर का एक ही चार्जर कार्ड जो पहले आता था उसमें चार रेजिस्टेंस लगी होती थी। ये पांच पांच एम्पेयर के दो जो चार्जर कार्ड हैं इनमें दो दो रेजिस्टेंस लगी होती हैं। इनसे इनका Charging करंट हम सेट कर सकते हैं। अगर ये दोनों रेजिस्टेंस लगी हैं तो ये पांच एम्पेयर करंट को सप्लाई करेगा। इसमें से एक रेजिस्टेंस को अगर हम यहां से एक एंड भी कट कर देते हैं, एक एंड से एक रेजिस्टेंस को हम हटा देते हैं, कट कर देते हैं, तो इसका Charging करंट ढाई एम्पेयर रह जाएगा, यानी कि 26 एच की बैटरी के लिए ठीक रहेगा। एक को हम हटा देंगे, दूसरे का एक रेजिस्टेंस काट देंगे तो ये 2.6 आपका एम्पेयर रहेगा। उससे भी अगर आपको कम करना है, यानी कि सेवन एच की बैटरी के लिए वन एम्पेयर के आसपास करना है, तो उसके लिए क्या करेंगे हम, इन दोनों रेजिस्टेंस को एक दूसरे के अपोजिट काट के इन दोनों रेजिस्टेंस को सीरीज में कनेक्ट कर देंगे। मैं प्रैक्टिकली आपको ये सारा आपको यहाँ पे करके दिखा देता हूं कि इसका स्टार्टिंग में दस एम्पेयर है, एक को हटाने के बाद पांच एम्पेयर रह जाएगा और उसके बाद ये जो है ढाई एम्पेयर या वन पॉइंट टू एम्पेयर करना है तो कैसे करेंगे। दोस्तों ये तीन बैटरी का सिस्टम है। हमने यहाँ पे नीचे जो है तीन बैटरियां कनेक्ट कर दी हैं। यहाँ पे 24 वोल्ट लिखा हुआ है, लेकिन हमने तीन बैटरी यहाँ पे कनेक्ट कर दी है। पॉजिटिव और नेगेटिव यहाँ पे लगा दिया, इनपुट यहाँ पे कनेक्ट कर दी है। बैटरी एमसीबी ऑन करता हूं अभी मैं। तीन बैटरी यानी कि बारह तीन छत्तीस, छत्तीस वोल्ट यानी कि बारह पॉइंट कुछ है, तो ये थर्टी सेवन वोल्ट यहाँ पे दिखा रहा है। तीन बैटरी की वोल्टेज है। इसको ऑन करता हूं, आउटपुट वोल्टेज चेक करते हैं। ऑन करने के लिए ऑन का ऑप्शन होता है। इस स्विच को आप दबा के रखें जब तक आपका एक ये बजर साउंड ना करे, फिर रिलीज कर दें। फिर देखिए यहाँ पे इसका नो लोड करंट आ गया है वन एम्पेयर के आसपास। ये आपका आउटपुट भी आ गया है, ये आपका लोड यहाँ पे चल रहा है। अब मैं इसको लोड को कर देता हूं बंद, ताकि हमारे को ये डीपीएम जो है डिजिटल पैनल मीटर साफ से दिखाई दे। मेन ऑन करता हूं यहाँ पे, जैसे ही मेन ऑन करूंगा यहाँ पे Charging एम्पेयर आ जाएगा, दस एम्पेयर यहाँ पे आना चाहिए। ये देखिए दोस्तों यहाँ पे नाइन पॉइंट कुछ यानी कि दस एम्पेयर आ गया। देखिए नाइन पॉइंट नाइन दस एम्पेयर, ये दोनों चार्जर का मिला के दस एम्पेयर यहाँ पे आ रहा है। क्योंकि बैटरी हमारी चार्ज है और 41 वोल्ट तक पहुंच गई है, तो इसलिए Charging एम्पेयर यहाँ पे कम हो गया है। मैं इन बैटरीज को थोड़ा डिस्चार्ज कर लेता हूं। उसके बाद मैं क्या करूंगा, यहाँ पे ये जो एक आपका दोनों के लिए जो इनपुट है, ये देखिए एक की इनपुट यहाँ पे है और दूसरे की इनपुट यहाँ पे है। इनमें से किसी एक की मैं इनपुट यहाँ पे निकाल देता हूं। इनपुट का कोई भी एक वायर निकाल दें या इनपुट के दोनों वायर भी आप निकाल के उनको टेप लगा सकते हैं। मैं यहाँ पे कोई एक वायर निकाल के आप लोगों को चेक करवा देता हूं।
ये मैंने यहाँ पे निकाल दी है, आप चलते हुए मैं ना निकालें क्योंकि अभी मैंने मेन कनेक्ट नहीं किया, इसलिए मैंने इसको यहाँ पे निकाल दिया है। इसको मैं फॉर द टाइमिंग यहाँ पे रख देता हूँ, ये टच ना करे किसी को। अब यहाँ पे मैं इसकी मेन ऑन करता हूँ, लोड को कर देता हूँ बंद, डिस्चार्ज हो गया कुछ। अब ये 10 एम्पेयर की बजाय 5 एम्पेयर के लगभग करंट आपको यहाँ पे शो करेगा। ये देखिए, ये 5.3, 5.1, ये 5 एम्पेयर हो गया है। एक चार्जर यहाँ पे काम कर रहा है अभी, दूसरा चार्जर यहाँ पे काम नहीं कर रहा है। उसके बाद हम इसको 2.6 एम्पेयर करेंगे तो उसके लिए क्या करेंगे, इनमें से एक रेजिस्टेंस मैं यहाँ पे कट कर दूंगा। एक रेजिस्टेंस का कोई भी एक एंड आप कट कर दें तो वो रेजिस्टेंस ओपन हो जाएगी और ये करंट जो है आपका हाफ हो जाएगा। यहाँ पे मैं आपको करके दिखाता हूं। दोस्तों यहाँ पे जो दो रेजिस्टेंस लगी थी उनमें से एक रेजिस्टेंस को हमने यहाँ पे ओपन कर दिया है, ये वाली को। इसका एक जो सिरा था वो हमने एक तरफ से ओपन कर दिया, कट कर दिया है। अब सिर्फ एक रेजिस्टेंस यहाँ पे लगी हुई है। अब इसके एम्पेयर को हम यहाँ पे चेक करते हैं। एक चार्जर का एक रेजिस्टेंस हमने कट कर दिया है और दूसरा जो चार्जर है वो परमानेंट हमने अभी ओपन करके रखा हुआ है। यानी कि अब ये 5 एम्पेयर से कम, यानी कि दो ढाई एम्पेयर के आसपास इसको आना चाहिए। इसको मैं कर लेता हूं यहाँ पे ऑन। आप यहाँ पे डीपीएम पे देखें, ये ऑन तो हो गया दोस्तों। अब इसकी Charging को हम चेक करते हैं। मेंस ऑन करता हूँ। Charging एम्पेयर यहाँ पे जो पहले 5 एम्पेयर के आसपास था, अब वो कितना आता है वो चेक करते हैं। यहाँ पे ये 5 एम्पेयर से लगभग हाफ हो गया है। 2.5 के आसपास आना चाहिए था, क्योंकि दोनों रेजिस्टेंस जो है उसमें कुछ टॉलरेंस हो सकती है। तो अगर ये वाली कट करूंगा तो हो सकता है 2.7 आए, ये वाली कट की तो 1.8 आए। तो हमारे पास और भी अच्छे ऑप्शन मिल गए हैं। अगर इसको कनेक्ट करके दूसरी को ओपन करूंगा तो वो आपका 2.8 के आसपास या 2.9 के आसपास आपका आ जाएगा, ताकि ये जो है आपका टोटल 5 एम्पेयर के आसपास रहेगा। तो एक ऑप्शन और मिल गया है कि इधर को कट करेंगे, दोनों के अंदर वेरिएशन आ सकती है, इसलिए 2 एम्पेयर के आसपास हमारा यहाँ पे आ गया है। यानी कि Charging एम्पेयर हाफ यहाँ पे, लगभग हाफ यहाँ पे हो जाता है अगर एक रेजिस्टेंस को हम ओपन कर देते हैं उस केस में। एक को हमने अच्छे तरीके से रिमूव कर दिया तो वो 5 एम्पेयर रह गया, और 5 एम्पेयर से भी एक रेजिस्टेंस को काट दिया तो दो ढाई एम्पेयर वो रह गया है। ठीक है, अब हमें इससे भी कम एम्पेयर चाहिए, क्योंकि सेवन एच की जो बैटरी है 7 एम्पेयर की, तो उसको हम 1 एम्पेयर के आसपास दे सकते हैं। 0.7 से लेके 1 एम्पेयर तक उसको, या 1.1 एम्पेयर तक उसको हम Charging करंट दे सकते हैं, सप्लाई कर सकते हैं। अब इससे भी अगर हमें कम करना है तो अब क्या करेंगे, अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पे जो दो रेजिस्टेंस थी उसमें से एक को हमने ओपन कर लिया है, तो हम दूसरी को भी ओपन करेंगे, लेकिन जिस तरफ से इसको कट किया है उस तरफ से नहीं, दूसरी को दूसरी साइड से कट करेंगे, फिर इन दोनों की यहाँ पे सीरीज बना देंगे। मैं आपको करके भी चेक करके दिखाता हूँ।
दोस्तों, अब आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि हमने दोनों रेजिस्टेंस को सीरीज में कनेक्ट कर दिया है। इस वाली रेजिस्टेंस को इधर से कट किया और इस वाली को इधर से कट किया, तो दोनों को ऊपर करके सीरीज में हमने यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है। अब इसका Charging करंट देखते हैं। आप डीपीएम पे देखें, यहाँ पे मैं इसको सबसे पहले ऑन कर लेता हूँ सामने से। यहाँ पे आप Charging करंट एम्पेयर देखेंगे तो ये सेवन एम्पेयर की बैटरी के लिए जो कि पॉइंट सेवन एम्पेयर की जरूरत होती है, वो यहाँ पे लगभग पॉइंट सेवन एम्पेयर आ जाएगा। ये आउटपुट आ गई है। अब यहाँ पे मेंस कनेक्ट की और ये देखिए यहाँ पे Charging एम्पेयर पॉइंट सिक्स एम्पेयर आ गया है, यानी कि सात एम्पेयर की बैटरी के लिए point six point seven ampere ठीक है। अगर इससे भी ज्यादा अगर आप करना चाहते हैं तो दूसरे चार्जर कार्ड पे आप सेटिंग करके देख सकते हैं, या फिर जो ये दो रेजिस्टेंस हैं जो कि 330 मिली ओम की है, इसकी जगह पे आप जो है ज्यादा मिली ओम की रेजिस्टेंस लगाएंगे तो और कम हो जाएगा, और इसको थोड़ा सा कम करेंगे तो आपका यहाँ पे Charging करंट बढ़ जाएगा। तो इन रेजिस्टेंस की मदद से आप सेटिंग कर सकते हैं इनका सीरीज या पैरेलल करके। जिस चार्जर में चार रेजिस्टेंस होती हैं तो उनको हम दो दो को सीरीज में करके बाकी दो को पैरेलल में करके यहाँ पे Charging एम्पेयर सेट कर सकते हैं। अब यहाँ पे एक एम्पेयर भी करना चाहूँ तो यहाँ पे हो जाएगा, यहाँ पे उसकी रेजिस्टेंस मुझे यहाँ पे चेंज करनी पड़ेगी, लेकिन जो रेजिस्टेंस यहाँ पे दी हुई है तो लगभग जो बैटरी का Charging एम्पेयर है वो यहाँ पे इन रेजिस्टेंस की मदद से ही सेट हो जाता है। तो दोस्तों, इसी तरह की वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पे जाके सभी वीडियोस को देख सकते हैं। आप लोगों के लिए मैंने एक से एक बढ़िया वीडियोज जिससे आप लोगों को बड़ी आसानी से काफी कुछ सीखने को मिले मैंने अपलोड की है, जिसमें रिपेयरिंग की वीडियोज भी हैं, थ्योरेटिकल वीडियोज भी है स्टूडेंट्स के लिए, बेसिक कंपोनेंट कैसे काम करते हैं, उनका सर्किट में कैसे यूज करें, अलग-अलग तरह के जो होम अप्लायंसेज हैं उनको आप किस तरीके से रिपेयर कर सकते हैं, रिपेयरिंग के जो बेसिक स्टेप्स हैं वो आप कैसे उनको फॉलो करें। इसी तरीके से बहुत सी वीडियोस मैंने लगभग 300 वीडियो अपलोड की हैं, तो आप सभी वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पे जाएं और सभी वीडियोस देखने के बाद मुझे लगता है आप काफी कुछ यहाँ पे रिपेयरिंग करने लगेंगे। अगर आपको पसंद आती है तो उनको लाइक और शेयर कर सकते हैं। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि आप लोगों को नए वीडियोज की नोटिफिकेशन लगातार मिलती रहे। Thank you दोस्तों।